नमस्कार, आप देख रहे हैं Glibs डॉट इन। नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री जयंत सिन्हा ने हवाई यात्रा करने वालों को बड़ी राहत देते हुए मंगलवार को कई सौगातों की घोषणा की। उन्होंने कहा कि अगर कोई फ्लाइट रद्द होती है और उसमें एयरलाइंस कंपनी की गलती है तो कंपनी को यात्रियों का पूरा पैसा मुआवजे के रूप में रिफंड किया जाएगा। जयंत सिन्हा ने कहा कि सिर्फ यही नहीं, अगर फ्लाइट देरी से भी चलती है तो उसका खामियाजा भी एयरलाइंस कंपनियों को भुगतना पड़ेगा। उन्हें यात्रियों को कई तरीके से मुआवजा देना होगा। ड्राफ्ट के प्रावधानों की जानकारी देते हुए एविएशन मिनिस्टर जयंत सिन्हा ने कहा कि यदि फ्लाइट बुकिंग के 24 घंटे के भीतर यात्री टिकट कैंसिल कर देते हैं तो उन्हें इसके लिए कोई कैंसिलेशन चार्ज नहीं देना होगा। इसके अलावा इस समय सीमा के अंदर टिकट में अन्य तरह के बदलाव भी मुफ्त में करा सकते हैं। इसके अलावा यात्रा समय से छियानवे घंटे पहले तक टिकट कैंसिल करने पर भी कोई चार्ज नहीं देना होगा। मंत्री ने यह भी साफ किया कि किसी भी हालत में कैंसिलेशन चार्ज बेसिक फेयर और फ्यूल चार्जेस के जोड़ से अधिक नहीं हो सकता। नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री ने कहा कि यदि एयरलाइंस कंपनियों की गलती की वजह से फ्लाइट डिले होती है तो इससे यात्रियों को इसका हर्जाना देना होगा। यदि फ्लाइट अगले दिन तक के लिए डिले होती है तो बिना किसी अतिरिक्त चार्ज के लिए यात्रियों के होटल में रुकने का प्रबंध करना होगा। कनेक्टिंग फ्लाइट मिस होने पर भी कंपनियों को हर्जाना देना होगा। फ्लाइट अधिक डिले होने की स्थिति में यात्री टिकट कैंसिल करा सकते हैं और उन्हें पूरा पैसा रिफंड दिया जाएगा। सरकार ने कहा कि विशेष आवश्यकता वाले दिव्यांग यात्रियों के लिए विशेष प्रावधान किए जाएंगे। इसके साथ ही सरकार घरेलू हवाई यात्रियों को पेपरलेस सफर की सुविधा देने जा रहा है। इसके लिए यात्रियों को एक यूनिक नंबर प्राप्त करना होगा। यात्रा के समय एयरपोर्ट्स पर उन्हें सिर्फ यह नंबर बताना होगा। ऐसा करके वो अपने समय की बचत कर सकते हैं। डीजी यात्रा के तहत पहचान पत्र के लिए आधार अनिवार्य नहीं है।
For more information, log on to www.glibs.in.